दोस्तों गणीत में भीन प्रकार की संख्याओं के बारे में संख्या पद्दती के अंतरकत हम जान चुके हैं उन में एक नई प्रकार की संख्या है जिसे हम अभाज्य संख्या कहते हैं तो आज हम ये समझने की कौशिश करेंगे कि अभाज्य संख्याओं क्या होती हैं, क्या इनकी प्रकरती होती हैं, क्या इनकी विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् समझने का प्रयास किया इसकी चार मुलभूत संक्रियाओं का प्रयोग भी हमने किया जिसमें आप जानते हैं योग व्यवकलन गुनन और भाजन ये चार मुलभूत संक्रियाओं हमने काम में ली इसमें से जो गुनन की संक्रिया है उस गुनन की संक्रिया से ही हम आगे यहां बढ़ने की कौशिश करेंगे और किस तरह से अभाज संख्या की प्रकर्ती निकल कर आती है उसको जानने की कौशिश करेंगे देखे आपने देखा कि दो प्राकर्त संख्या हैं तीन एक प्राकर्त संख्या है और पांच एक प्राकर्त संख्या है अगर हम इसका गुणा करते हैं तो हमको 15 प्राप्त होता है इन जनरल हमने देखा कि P एक प्राकर्त संक्या या पूर्ण संक्या है Q भी एक प्राकर्त संक्या या पूर्ण संक्या है और इसका गुनन भी हमें प्राकर्त तथ्वा पूर्ण की रूप में प्राप्त होता है तो यहां हम यह कहते हैं कि भई यह तीन और पांच इस 15 के गुणनखंड हैं यह पांच का भाग 15 में पूरा चला जाता है, तो हमें तीन प्राप्त होता है अर्थातम्या कहते हैं कि 15 भाजित 5 बराबर यानि कि पंद्रा एक ऐसी संख्या है जिसमें किसी का भाग देने पर भी हमें कोई प्राकर्त संख्या प्राप्त हो रही है उसी भाती इन जन्रल कहें कि R बटा Q तो यहां P मिला जहां P, Q और R तीनों प्राकर्ट संख्याएं हैं तीनों पूर्ण संख्याएं भी हैं R भागित Q करने पर हमें P प्राप्त हुआ अब क्या कोई ऐसी ही बरिस्तिती होगी जिसमें गुणनखंड बनाना संभव ही नहीं हो भाई मैं यह कहूँ विद्यार्थी से कि भाई 6 के गुणनखंड ग्यात करो तो बालक कहेगा 6 के गुणनखंड 2 गुणा 3 मैं बालक से कहूँ 12 के गुणनखंड ग्यात करो तो बालक कहेगा 2 गुणा 6 फिर पूछूँ क्या 6 के और गुन्खंड हो सकते हैं तो 2 गुणा 3 गुणा 2 क्या 12 के कोई और गुन्खंड हो सकते हैं 4 गुणा 3 इतनी परस्तिया आ रही है अर्थात इस बारा में दो का भाग भी जाता है इस बारा में तीन का भाग भी जाता है इस बारा में चार का भाग भी जाता है तो बारा में भी बहुत प्रकार की संख्याओं का भाग जाता है दो का भाग भी जा रहा है, चार का भाग भी जा रहा है तीन का भाग भी जा रहा है, छे का भाग भी जा रहा है, तो क्या बारा को और गुणनखन भी बना सकते हैं भाई, अच्छा विचार में पड़ गया, और कौन से गुणनखन बना सकते हैं, दो गुणा छे बना दिया, तीन गुणा चार बना दिया, सोचो भाई, और गुरंदखंड ये भी हुआ इसका मतलब एक का भाग भी बारा में जाता है अब ये बारा एक ऐसी संख्या हो गई जिसमें एक का भाग भी जा रहा है दो का भाग भी जा रहा है तीन का भाग भी जा रहा है चार का भाग भी जा रहा है छे का भाग भी जा रहा है इतनी सारी संख्याओं का भाग जा रहा है क्या कोई ऐसी संख्या आपको मिलेगी जिसमें बहुत सारी संख्याओं का भाग भाग जाए विचार कीजिए तीन छे के गुणंखन तुमने किये दो गुणा तीन तीन के गुणंखन करने का प्रयास करो क्या मिलेगा क्या और कोई संख्या मिलेगी विचार करो सोच में पढ़ गए बालग तीन में गुणंखन करने का प्रयास करता है बालग तो उसको एक गुणा तीन के अलावा कुछ प्राप्त नहीं होगा पांच के गुणंखंड करने की कौशिश करता है बालग तो एक गुणा पांच के अलावा कोई और गुणंखंड हो नहीं सकता अब देखिए जैसे बारा में एक का भाग जा रहा है दो का भाग जा रहा है तीन का जा रहा है चार का जा रहा है छे का जा रहा है याना कि बारा में बारा के अलावा ऐसी अरेक संख्याओं का भाग जा रहा है लेकिन देखिए विचार कीजिए तीन में केवल तीन का ही भाग जाएगा और एक का ही भाग जाएगा इसके अलावा और किसी संख्या का भाग नहीं जाएगा वैसे ही पांच में भी पांच का ही भाग जाएग एक का ही भाग जाएगा और किसी संख्या का भाग नहीं जाएगा इसका मतलब एक ये नई प्रकार की नई विश्यस्ताओं को लिये हुए हमें एक नई प्रकार की संख्या पराब्थ हुई वित्रो इस नई प्रकर्ती की इस गुण को रखने वाली इस संख्या को अभाज संख्या कहते हैं अगर इसको हम परिभाशित करने की कौशिश करें तो परिभाशित करने की जो स्थिती इसमें बनती है वो इस तरह से बनती है देखिए उन्हा समझने का प्रयास कीजिए मैं छोटी प्राकरत संक्या से आरम करता हूँ एक का गुणनखंड एक इंटू एक दो का गुणनखंड एक इंटू दो तीन का गुणनखंड एक इंटू तीन पाँच का गुणनखंड, 1 इंटू 5, 7 का गुणनखंड, 1 इंटू 7 विचार कीजिए, इन सारी संख्याओं पर तस्टिबाद कीजिए, इसकी प्रकरती को समझने की कौशिश कीजिए इस एक के अलावा ये सारी संख्याओं के गुणंखंड क्या बन रहे हैं वह एक और स्वयम संख्या अब देखिए दोनों गुणंखंड अलग-अलग हैं दोनों गुणंखंड अलग-अलग हैं लेकिन यहाँ पर दोनों गुणंखंड अलग-अलग नहीं है इसलिए ऐसी संख्या जिसका गुणनखन वह स्वयम संख्या और एक है और दोनों अलग-अलग है ये जो प्रकर्ती दिखाई पड़ती है वह प्रकर्ती अभाज्य संख्या की प्रकर्ती कहलाती है अर्थात अभाज्य संख्या की जो प्रिवाशा हुई कि एक ऐसी प्रकर्त संख्या जिसके केवल दो भिन गुणनखन एक तथा संख्या स्वयम ये जब आता है तब वो प्रकर्त संख्या के लाग विचार कीजिए छे इसके गुणंकन कर रहे हो तो क्या आ रहा है दो और तीन क्या परिवाशा में जो गुण लिखावा है वो लागू हो रहा है संख्या स्वयम और एक कहा है नहीं है ना इसलिए प्राकर्थ संख्या नहीं लेकिन नो तीन गुणा तीन क्या यहां आ रहा है संख्या स्वयम और एक नहीं आ रहा है इसलिए यह भी प्राकर्ट संख्या नहीं लेकिन ग्यारा ग्यारा के गुणंखन कीजिए क्या प्राप्त होगा एक गुणा ग्यारा संख्या स्वयम और एक यानि कि ग्यारा प्राकर्त संख्या है तो ऐसी संख्या जिसके गुनंखन वसंख्या स्वयम और एक हो वो सभी प्राकर्त संख्याएं कहलाती हैं मित्रो हम एक से आरंब करें और चलते चले चलते चले चलते चले सभी संख्याओं की गुनंखन करते चले हमको जिसमें भी वसं प्राकर्त संक्या कहलाएगी और आप फिर यहां ध्यान दीजिए इधर नज़र डालिए एक के गुनंखंड करें तो यह दोनों अलग-अलग हैं यह दोनों अलग-अलग हैं लेकिन यह दोनों अलग-अलग नहीं हैं इसलिए एक प्राकर्त संक्या है लेकिन एक अभाज संक् चलती चली जाएंगी चलती चली जाएंगी और अगर हमने पहाडों का अभ्यास पूरा किया है तो हम अभाज्य संख्याओं को आसारी से ग्याद कर सकते हैं जैसे मैं कहूँ इस 13 के बाद मेरे भन में आया 14, 14 को बोलू किसी पहाड़े में आएगा 2 सत्य चौदा 7 दुना चौदा अब 7 भी आ रहा है दो भी आ रहा है तो क्या प्राकर संख्या के नियम में आया नहीं आया क्योंकि 14 और 1 दोनों ही होना चाहिए था यहां तो यह दो अलग अलग आ गए इसलिए जो किसी पहाड़े में आ जाए वो भी अभाज्य नहीं होगी 16, 8 दुना 16 4 चके 16 अब यह भी किसी पहाड़े में आ गया इसलिए अभाज्य नहीं होगा लेकिन मैं 17 की बात करूँ तो 17 एकम 17 इसके अलावा कहीं नहीं आएगा किसी पहाड़े में नहीं आएगा सोचके परिशार हो जाओगे नहीं आएगा इसलिए अभाज्य इसलिए पहाडों का अभ्यास भी हो तो मौखी गुरूप से अभाज को तुम ग्यात कर सकते हो तुम्हें दिमाग में आया 34 अब सोचो पहाड़ा को याद है सतर दुना 34, सतरा इंटू दो आ गया तो कहां एक है भाई, कहां 34 है भाई, नहीं है ना इसलिए अभाज्य नहीं है, लेकिन 37, 37, 37 को सोचो किसी पहाड़े में आएगा, नहीं आएगा, 37 गुड़ा एक, 37 इसलिए 37 अभाज्य हुई, कितनी ही बड़ी संख्या, मन में, विचार में आए पहाड़ा, ध्यान में लाने की कौशिश کرो, पहाड़ा ध्यान में लाओगे, किसी अण्य पहाड़े में आ जाये, अभाज्य नहीं होगी, स्वयम के पहाड़े में पहली बार आए, तो यह भाज्य होगी, इस साधरन तरीके से भी तुम अभाज संक्या को समझ सकते हो और जो अन्य किसी पहाड़े में आ जाए वो सब भाज्य हो जाएंगी जिनके दो से अधिक गुणंखंड हो जाएं वो सब भाज्य हो जाएंगी जैसे तुमने एक से प्रारम किया दो से प्रारम किया तीन से आये बीच में चार छोड़ दिया था चार के गुणनखंड करो दो गुणा दो गुणा एक दो से अधिक गुणनखंड हो गए छे का गुणा करो तीन गुणनखंड दो इंटू एक दो से अधिक गुणनखंड हो गए नो के गुणनखंड करो तीन गुणा तीन गुणा एक दो से अधिक गुणंखंड हो गए बारा के गुणंखंड करो दो गुणा दो गुणा तीन गुणा एक दो से अधिक गुणंखंड हो गए तो जिन संख्याओं के दो से अधिक गुणंखंड हो जाएं उन्हें भाज संख्याएं कहते हैं और ध्यान दीजे तकनी की रुप से इसका एक नाम और है इन्हें संयुक्त संख्याएं भी कहते हैं तो ये भाज्य संख्याएं सहयुक्त संख्याएं जिनके गुणनखंड दो से अधिक मिलते हैं उनको हम भाज्य या सहयुक्त संख्याओं के रूप में भी जानते हैं अब इन भाज्य और सहयुक्त संख्याओं के गुणनखंडों को समझना हो तो कैसे समझा जा सकता है गुनंखंड आपने या मोखिक रुप से ग्याद किये गुनंखंड आप इस तरीके से भी ग्याद कर सकते हैं जैसे आपने बारा एक संख्या ली इसके गुनंखंड करना चाहते हैं सबसे छोटे पहाड़े से आरंब कीजिए सबसे छोटा पहाड़ा कहां से आरंब होगा दो का पहाड़ा आरंब होगा दो के पहाड़े से आरंब कीजिए अब दो का पहाड़ा बोलते चले जाए तुम्हें जहां बारा मिल जाए वहां रुख जाए 2 एकम 2, 2 दुना 4, 2-3, 6, 2-8, 2-5, 10, 2-12, 2-12, तो क्या हुआ、 2-12 अब 2-12 हो गया, अब फिर पहाड़ा चलिए, अब फिर पहाड़ा चलिए, वही छोटे से चलिए भाई छोटे से चलिए दो के पहाड़े से चले दो एकम दो दो दुना चार दो तिया छे चे आ गया ना तो दो तिया छे अब यहां तीन पे आ गए और तीन पर आओगे तो अब तुम्हारे पास दो के पाड़े से तो काम नहीं चलेगा भाई दो के पाड़े से कहां तीन आएगा इसलिए अब तीन का पहड़ा बोलना पड़ेगा तो तीन से शुरू करो तो क्या होगा तीन एकम तीन सबसे छोटी प्रागशन लास्ट में अंत में मिल गई तो तो दो गुणा दो गुणा तीन गुणा एक यह गुणखन मिल गई अब यह गुणखन तुम्हें मिल गई किसके बारा के अब तुम्हें अभाज सिंक्या की पहचान करनी थी तुम्हें सवयुक्त सिंक्या की भी पहचान करनी थी इस तरह से अब भाज गुणखन को करके तुम सवयुक्त की पहचान कर सकते हो अब भाज की पहचान कर सकते हो बारा के गुणखन तुमने करके देखे तुम्हें कितने गुणनखंड मिले, गिनो भाई कितने मिले, एक, दो, तीन, चार, तो चार गुणनखंड हो गए, यानि कि दो से अधीक हो गए, तो जीनिके दो से अधीक गुणनखंड हो जाएं, वो क्या होंगी, वताओ भई, दो से अधीक गुणनखंड हो जाएं, तो वो भाज्य संख्याएं होंगी, वो स्वयुक्त संख्याएं होंगी, इसलिए इस गुणनखंड करके हमने ये तै कर लिया कि ये भाज्य है, अभाज्य नहीं है, अगर एक ही गुणनखंड होता, जैसे सत्रा के अभाज्य गुणनखंड करो, आरम करो भाई, दो का पहाड़ा जा रहा है नहीं जा रहा है तीन का पहाड़ा जा रहा है नहीं चार का जा रहा है नहीं पांच का जा रहा है छे का जा रहा है सतरा इंटू एक किसके सतरा के गुणंखन सतरा इंटू एक अब कितने गुणंखन हुए? दो गुणंखन हुए अब परिवाशा याद कीजिए दो गुणंखन हुए तो ऐसी संख्या जिसके केवल दो ही गुणंखन हो वो क्या कहलाती हैं और दो ही गुणखंड में भी साथ में प्रकर्ती क्या वो संख्या स्वयम और एक संख्या स्वयम और एक यानि कि दोनों अलग-अलग अर्थात ये कौन सी हुई ये अभाज संख्या हुई इस तरीके से कितनी ही बड़ी संख्या आ जाए ये तो हमने छोटी संख्या ली 12 ली 24 ली 36 ली कितनी ही संख्या आ जाए हम अभाज संख्याओं को ग्यात कर सकते हैं इसलिए हमें इन अभाज संख्याओं के गुणंखंड को अच्छी तरह से समझना चाहिए फिर धीरे धीरे बारा लिया है 34 लो, 36 लो, 48 लो, 56 लो बालक गुणंखंड करे और जैसे ही दो से अधिक गुणंखंड आ जाएं वस्वम के दे गुरुजी यहां तो अभाज नहीं है यह तो भाज है अब बड़ी संख्या उसके पास प्राप्त हो गई गुणंखंड कर लिये और करने के पश्चाद उसने तै कर लिया कि यह भाज है या अभाज है लेकिन इन अभाज और अभाज में भी दो और प्रकार की संख्या हो उनको भी हमें समझने की आपशक्ता है उसकी विशेश प्रकार की प्रकर्टी की देखो अभाज संख्याओं के मैं करम को यहां लिखता हूँ सबसे चोटी अबाज़ संख्या अभी हमने अध्यन किया सबसे चोटी अबाज़ संख्या बताईए क्या है दो तो सबसे चोटी अबाज़ संख्या है दो फिर तीन फिर पांच फिर साथ फिर ग्यारा फिर तेरा फिर सत्रा फिर उन्नीस फिर तेवीस फिर एकतिस फिर उन्ति 29, 29 और फिर 31 ऐसे क्रम से चलते चले जाओगे चलते चले जाओगे तुम्हें स्मयम कंठस्त होने लग जाएगा क्योंकि तुमने ये सब अभाज संख्याएं गुणन खंड करके ग्याद की हैं अब देखो क्या तुम्हें कोई ऐसी दो अभाज संख्याएं क्रमागत मिलती हैं जिनमें दो का अंतर है हाँ मिलती हैं भई कहां कहां मिल रही हैं तीन और पांच में अंतर कितने का दो का दोनों क्रमागत हैं तो तीन पांच का एक जोड़ा हो गया जिसमें दो कांतर है पांच और साथ ये दो क्रमागत अब आजिसंग क्या हैं जिसमें दो कांतर है लेकिन साथ और ग्यारा हैं तो क्रमागत लेकिन दो कांतर नहीं है फिर देखो ग्यारा और तेरा ये दो क्रमागत अबाजी संक्याएं है इसमें दो का अंतर है अब तेरा और सत्रा इसमें है क्या दो का अंतर नहीं है सावधान हम कौन सी संक्याओं को देख रहे हैं ऐसी अबाजी संक्याएं देख रहे हैं जिन में दो का अंतर है इसलिए सत्रा और तेरा ऐसी अने को अभाज संख्याओं का जोडा तुम इस शंखला में से ढूंड सकते हो जिसमें दो का अंतर है और इसको एक नया नाम दिया गया है ना ऐसी दो अभाज संख्याएं जिन में केवल दो का अंतर है उसको यमच अभाज संख्याएं कहते हैं प्रीन प्राइम नंबर अंग्रेजी में इसका नाम है यमच अभाज संख्याएं कहते हैं ये इसकी विश्रिस्ता है, इस विश्रिस्ताओं को पहले उधारन के साथ समझाओ और उसके बाद उसका नाम करन करो, विद्यार्थी भूलेगा नहीं। ऐसी दो क्रमागत अभाज संख्याएं जिसमें दो का अंतर है, वे अभाज संख्याओं का जोड़ा युग्म यमज अभाज संख्या के रूप में जाना जाता है, ये संप्रत्य बालक के सामने स्पस्थ हो चलेगा। अब एक और नया संप्रत्य अभाज संख्याओं के संदर्व में ही बालक के सामने उपस्थित होगा, उसको भी हम समझने का प्रियास करते हैं। मित्रों आप जानते हैं अभाज का मतलब है कि किसी में भाग न जाए, अब भाग न जाए, तो वो अभाज हुए, लेकिन ऐसी इस्तिती भी तो हो सकती है, कि आपस में भाग न जाए। अब आपस में भाग न जाए, तो एक संक्या है आठ, उदारन के लिए हमने ले लिया, आठ, एक संक्या ले लिया हमने 27, आठ खुद क्या है, बाज्य संक्या है, क्यों, इसमें दो का भाग जा रहा है, इसमें चार का भाग जा रहा है, इसमें खुद आठ का भाग जा रहा है औरे भाई ये तो भाज है 27 ये खुद भी भाज है लेकिन देखो विचार करो क्या 27 में 8 का भाग जाता है भूलो 8 का बढ़ा 8 का बढ़ा 8, 8, 12, 16, 8 तिया चोईस और 8 चुका 32 अरे कहा 27 तो आया ही नहीं 32 पे आ गए 8 का भाग 27 में नहीं जाता है 8 में 27 का भाग जाता है नहीं जाता है तो दो संख्याओं का ऐसा जोड़ा जान से समझे दो संख्याओं का ऐसा जोड़ा जिनका आपस में एक दुसरे में भाग नहीं जाए वह जोड़ा सह अभाज संख्या के रुप में कहलाता है देखिए इसके दो नाम है सह अभाज के रुप में कहलाता है या दूसरा नाम एक और भी कह देते हैं असह भाज्य यहां आ गया अर्थ दोनों का समानी है अर्थ यह है कि दोनों का आपस में भाग नहीं जाए इसलिए उसको सह अभाज्य के रुप में जानते हैं यह विचार कीजिएगा इसके अलावा देखिए आपके सामने दूसरी परिस्तिती भी आ सकती है आप एक ले लिया आपने आठ और दूसरा ले लिया तीन बच्चे से पूछिए आठ क्या है अब बच्चा अभ्यास कर चुका है बच्चा विचार करेगा आठ के गुणखन लाने की कौशिश करेगा किसी पहाड़े में ढुणने की कौशिश करेगा और कहेगा दो चुके आठ चार दुना आठ ओहो इसमें तो दो का भाग भी जा रहा है इसमें तो चार का भाग भी जा रहा है इसलिए आठ स्वयम एक भाज्य है तीन कौन सी है बच्चा स्वेम कहेगा तीन अभाज है अब ये एक ऐसा जोड़ा है इसमें एक भाज्य हुई दूसरी अभाज्य हुई लेकिन आपस में विचार करो आठ में तीन का भाग जा रहा है क्या नहीं जा रहा है तो ऐसी संख्याओं का जोड़ा जिसमें आपस में भाग नहीं जाए चाहे वो भाज्य हो या अबाज्य उसकी चिंता करने की हमें आवशक्ता नहीं यानि कि इस जोड़े में ये दोनों भाज्य भी हो सकती है ये एक भाज्य और एक भाज्य भी हो सकती है दोनों भाज्य भी हो सकती है देखो एक ऐसा जोड़ा लेते हैं आप ये तीन ले लो ये सत्रा ले लो अब देखो सत्रा में क्या तीन का भाग जाता है नहीं जाता है क्या तीन में सत्रा का भाग जाता है नहीं जाता है विचार करो किसी पहाड़े में नहीं आएगा अब देखो तीनों जोडे की प्रकरती देखो यहां दोनों क्या है बोलो भाज्य है यहां दोनों क्या है एक भाज्य है यहां दोनों क्या है दोनों अभाज है यानि कि इस जोड़े में दोनों भाज हो एक भाज एक भाज हो पहली अभाज दूसरी भाज हो चिंता करने की जरुत नहीं देखना क्या है आपस में भाग जाता है कि नहीं जाता है आपस में भाग नहीं जाना चाहिए तब ही वह सह भाज कहलाएंगी आठ में तीन का भाग नहीं जाता तीन में तीन का भाग नहीं जाता तीनों परस्तियों में आपस में यह भाजित नहीं है अता संख्याओं का ऐसा जोड़ा जो दोनों आपस में एक दूसरे से भाजित नह होंगे अभाज्य संख्याओं की अंतरगत सह अभाज्य संख्याओं का जोड़ा या असह बाज्य संख्याओं की रूप में जाना जाता है अर्थात इसका अगर हम एक उभाइनिस्ट गुनंखन लाने की कौशिश करें तो एक के अलावा कुछ भी नहीं आएगा आठ और 27 में गुनंखन करें तो आठ इंटु एक 27 इंटु एक यानि कि उभाइनिस्ट गुनंखन क्या हुआ एक आठ इंटु तीन में करें तो आठ इंटु एक और तीन इंटु एक उभाइनिस्ट गुनंखन क्या हुआ एक अर्थात इनसह अभाज्य संख्याओं के जोड़े में उभ संक्यापदती अपने आप में बहुत विस्तारित रूप लिये हुए है लेकिन जितनी गहराई से अभ्यास के माध्यम से छोटे छोटे उदाहनों के माध्यम से अम बालक के सामने रखते चले जाएंगे तो धीरे धीरे ये जटिलता सरलता का रूप धारन करती चले जाएगी देखिए हमने नए जटिल संप्रत्यों को कितना आसानी से बालक के सामने रखा आशा है आप सबी ध्यापक लोग अपने धेरे को रखते हुए बालक के स्तर पर जाकर इन संख्याओं को इतने सरलतम रूप में आप बालक के सामने प्रस्तूत करें उसके दिल में उसके रद संख्याओं को उनका मित्र बनाएए संख्याओं से प्रेम कराएए गणित से प्रेम करेंगे इसी आशा के साथ एक बार पुना धन्यवाद